नमस्कार। जीवन का आधार यानी हमारे शरीर का बेस है हमारा नेवल, यानी हमारी नाभि, यानी हमारा नाभि चक्र। अब देखिए कि नाभि चक्र जो है वो अगर इधर उधर खिसक जाए तो हमें पेट से संबंधित बहुत सारी समस्याएँ देखने को मिलती हैं। और वो पेट से संबंधित समस्याएँ क्या हैं? देखिए, अगर ऊपर नाभि चक्र खिसक जाए तो भूख बंद हो जाती है क्योंकि वो डायाफ्राम पे प्रेशर करता है। अगर नाभि चक्र नीचे खिसक जाए तो हमें डिसेंट्री यानी दस्त लग जाते हैं। टेढ़ा हो जाए तो सारे दिन दर्द रहता है, इधर हो जाए तो दर्द हो जाता है। अब उसमें दर्द, कभी दस्त और कभी कब्ज, ऐसी भी शिकायतें आ जाती हैं। ये पेट की सामान्य अवस्थाएँ हैं। अगर किसी चीज को खाने की वजह से होता है तो वो एक या दो दिन रहता है, उसमें तो ठीक है। लेकिन अगर लगातार आपको मीठा मीठा दर्द रह रहा है तो इसका मतलब है कोई समस्या है। उसको जांचने का आज मैं एक उपाय आपको बताता हूं। एक उपाय बताया हुआ है, एक और नया बता रहा हूं। तो देखिए, ये जांचने का उपाय क्या है। जांचने का उपाय है आपका हाथ, आपकी अंगुलियां आपके शरीर का रिफ्लेक्शन है, आपके तकलीफ को आपकी अंगुलियां और हाथ बता देते हैं। अब कैसे जानना है? ये जो हाथ है, ये आप देखिए, ये जो आपकी अंगुलियां हैं, छोटी अंगुलियां, इनको आप जैसे ये हमारा हार्ट लाइन है, इस हार्ट लाइन को और आपस में मिला लेंगे और दोनों अंगुलियों को ऐसे मिलाते मिलाते लास्ट में जाकर आप देखें कि ये हाथ ऐसे ऐसे मिलाना है। जैसे ये हाथ मिलेगा, इसमें अगर ये अंगुली छोटी बड़ी हुई, जैसे ये अंगुली यहाँ ऐसे हो गई, तो इसका मतलब है कि नाभि चक्र खिसका हुआ है किस साइड? दा, दाहिनी साइड। अगर ये अंगुली ऐसे है तो ये इसका मतलब है कि नाभि चक्र खिसका हुआ है बाईं साइड। और ये भी हो सकता है कि नाभि चक्र नीचे की ओर खिसका हुआ हो। अब इसमें देखिए, ये एक, एक तरीका हुआ जानने का। दूसरा तरीका, इसी को आप ऐसे अंगुली को मिलाएंगे, ऐसे, यानी मध्यमा, बीच का हमारा हार्ट लाइन, हार्ट लाइन को आपस में मिला लीजिए और बीच की मध्यमा अंगुली को आपस में मिलाते मिलाते ऊपर लेकर जाइए। जैसे ही ऊपर आपकी अंगुली मध्यमा मिलेगी, ऊपर नीचे जैसे ही हुई, आपको लगा ये अंगुली ऐसे है, अगर ये अंगुली ऐसे है तो हमारे जरूर नाभि चक्र की समस्या है। ये अंगुली ऐसे है तो भी नाभि चक्र की समस्या है, और ये दोनों बराबर है तो इसका मतलब है कि नाभि चक्र मोटा मोटी तौर पर, ऊपरी तौर पर नाभि चक्र नहीं खिसका हुआ है। अब माइनर हो सकता है, वो आपको फिर एक्सपर्ट से जानकारी लेनी पड़ेगी, लेकिन आम तौर पर मुझे ऐसे लगता है कि 10 लोग होंगे, उसमें से एक या दो व्यक्ति को ऐसी समस्या देखने को मिलेगी। क्यों? क्योंकि हम सीढ़ियों पे चढ़ते उतरते हुए, गाड़ी में बैठते उतरते हुए, बाइक पर चलते बैठते हुए, स्कूटी या स्कूटर पर चलते हुए, सोते और उठते बैठते हुए हम जो सोफे पर बैठते हैं उस पर, चेयर पर बैठते हैं उस पर हम ध्यान नहीं रखते। ये जो हम ध्यान नहीं रख रहे, ये हमारे लिए समस्या की बात है और ये नाभि को इधर उधर खिसका देती है। तो आज मैंने आपको केवल नाभि कैसे हम ध्यान रखें ये जो है उपाय बताया है कि हमारे नाभि चक्र खिसका हुआ है या नहीं, इसकी जानकारी आपको मिले। नाभि चक्र नीचे खिसके हुए की मैंने वीडियो बनाई हुई है, आप देख सकते हैं। नाभि चक्र और आगे योगाचार्य डालेंगे तो आपको दोनों वीडियो आ जाएंगी, ऊपर खिसकी हुई नाभि और नीचे खिसकी हुई नाभि, दोनों के वीडियो हैं। उनमें जो आसन बताए हैं करके देखिएगा, आपको लाभ मिलेगा। गंभीर रोग कोई अन्य है तो डॉक्टर की राय से करें, अगर सामान्य अवस्था है तो आप आराम से उन आसनों को करके देखिए, दो या तीन दिन में आपको लाभ जरूर मिलेगा। और ये लाभ मिले, आप स्वस्थ रहें, ऐसी अपेक्षा करते हुए मैं Dr.Manoj Yogacharya लेता हूं इजाजत। त्रिनेत्र टीवी के लिए त्रिनेत्र योग धाम से नमस्कार।